याद है आखिरी ओवर यश दयाल का, रिंकू सिंह के वो पांच छक्के, जिसमें भाई जो Kolkata थी वो भाई मैच जो है एकदम गुजरात के मुंह से ऐसे छीन के ले गई थी। आज ना उसी मैच का रिपीट होने वाला है। गुजरात भी देखेगी भाई एक रिवेंज लेने का, इनसे पूरा बदला लेने का, क्योंकि यश दयाल की हालत उसके बाद में ख़राब हो गई। सबने रिंकू सिंह को तो याद रखा, बट यश दयाल को किसी ने नहीं, उसकी देख रेख किसी ने नहीं की। तो यहाँ से चलो उसको छोड़ते हैं, वो बस ऐसे ही था। तो आज के जो मैच है वो यहाँ से गुजरात वर्सेस यहाँ से जो Kolkata नाइट राइडर्स है उनके बीच में रहेगा। बट अभी के लिए क्या है, गुजरात देखेगी तो सही भाई एक बढ़िया सा रिवेंज लेने का, क्योंकि उनको वो मैच हराया गया था जो वो बिल्कुल जीते हुए थे। ठीक है, आखिरी ओवर में तीस रन बनाना कोई मैं बोलूँगा कि हर किसी का खेल नहीं होता, बट रिंकू सिंह ने वो कर दिखाया था। तो अब गुजरात देखेगी ये मैच कैसे जीत सकते हैं कैसे नहीं, उनके कौन से प्लेयर परफॉर्मेंस करेंगे, अपने मतलब की चीज़ क्या है, उनके कौन से प्लेयर परफॉर्मेंस करेंगे, कैसे खेल सकते हैं, क्या आज के लिए मैं बोलूँगा प्रेडिक्शंस रहने वाली है, कैसे अपनी जो फैंटेसी टीम है वो बन सकती है। तो सब चीज़ें डिस्कस करने वाले हैं, तो वीडियो को पूरा आपको आखिर तक देखना है। आखिर तक देखोगे तो सारी चीज़ें आपको पता चलेंगी, आखिर तक देखोगे तो आपको पता चलेगा कि भाई आज के लिए इस पिच पर कौन सा प्लेयर चलता है। ठीक है, सब चीज़ें एक एक करके। Eden Gardens क्योंकि अभी तक ना थोड़ा सा बोलूँगा कि पिच ने बिल्कुल शौक में डाल दिया सबको कि हाँ भाई भाई रन बनते हैं कि यहाँ पर डिफेंड होता है, यहाँ पर चेज हो सकता है टारगेट, कि यहाँ पर भाई अच्छे तरीके से डिफेंड हो सकता है, पेस विकेट लेंगे कि स्पिन लेंगे। Kolkata की वैसे पिच रही है, तो आज के लिए कैसा रहेगा सब डिस्कस करेंगे, बस आखिर तक आपको देखते रहना। और साथ साथ वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर करना, चैनल को सब्सक्राइब अगर नहीं किया हुआ है तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर लो एंड जो बेल नोटिफिकेशन है उसको भी प्रेस करना, ताकि आप आगे जाकर कोई भी जो मैचेस की वीडियोस है बिल्कुल मिस ना कर पाओ। और सब्सक्राइब करना ध्यान से याद रखना, ठीक है, अगर नहीं किया तो अभी कर लो, क्योंकि तीन लाख सब्सक्राइबर कंप्लीट होने वाले हैं, तो आज के आज इसी मैच में कर देना, तो फटाफट से सब्सक्राइब कर लो। एंड एक और चीज़ है, वो क्या है कि Telegram Channel आप ज्वाइन कर सकते हो, क्योंकि जितनी भी अपडेट्स वगैरह रहती है ना वो सब मैं Telegram Channel पर शेयर कर देता हूँ। जितनी भी लास्ट मिनट अपडेट्स आती है, Pitch Report वगैरह क्या है, क्या कुछ आज के लिए कुछ अगर पता चलता है भाई कुछ अलग प्लेयर आज के लिए है, तो सब चीज़ें Telegram Channel पर आ जाती है, तो मिस बिल्कुल नहीं करना। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से जाके ज्वाइन कर लेना। बाकी अभी बात करते हैं अपने मैच की, बाकी शेयर भी कर देना, वो बताना भूल जाता हूँ, ठीक है, तो अपने फ्रेंड्स के साथ में, ताकि वो भी भाई हारे ना, बढ़िया तरीके से वो भी जीतते रहे। तो ये मैच होगा दिन में Eden Gardens Kolkata में खेला जाएगा, जहां पर अभी तक स्पिन ने मैं बोलूँगा अच्छा किया। बाकी ओवरऑल जब हम देखते हैं तो 82 मैचेस में 47 मैचेस यहाँ पर जो है बैटिंग सेकंड करने वाली टीम ने जीते हैं, तो क्या दर्शाता है भाई यहाँ पर चेज हो सकता है। अब दिन वाले मैच का यही फायदा होता है, यहाँ पर बैटिंग फर्स्ट भी, यहाँ पर बैटिंग सेकंड भी, यहाँ पर भाई दोनों टीम जीत सकती है, ठीक है, वो एक चीज़ यहाँ पर रहती है। बट अभी देखते हैं पिछले तीन मैच में क्या हुआ। पिछले तीन मैच में यहाँ पर कंप्लीटली ऐसी चीज़ देखने को मिली है। अभी जो 2023 वाले मैचेस ही दिखा रहा हूँ, मैं बोलूँगा अभी पिछले साल में या 2020 2019 वाले मैचेस देख ही नहीं रहे। छः अप्रैल को मैच हुआ था, केकेआर ने 204 बनाए। 14 अप्रैल को मैच हुआ, एसआरएच ने 228 बनाए। 23 अप्रैल को मैच हुआ, सीएसके ने 235 बनाए। मतलब ऐसी ज़बरदस्त पिच देखने को मिलेगी, रन बहुत भर भर के बने हैं। अब कल का मैच दिन का है तो क्या इनसे अलग हो सकता है। यहाँ पर आपको एक चीज़ अलग होती हुई दिख सकती है कि भाई सेकंड इनिंग में जो विकेट्स है स्पिन के वो आपको अच्छे देखने को मिल सकते हैं। फर्स्ट और सेकंड दोनों ही इनिंग में आपको अच्छे विकेट देखने को मिल जाएंगे स्पिन के। साथ ही साथ और क्या होगा, रन शायद थोड़े से कम बने। मैं 200 एक्सपेक्ट कर रहा हूँ। अभी ये वाला स्कोर है जो आप देख रहे हो वो 230 तक गया भाई, 235 यहाँ बने, 228 यहाँ बने, बट आज के लिए जो मैं स्कोर एक्सपेक्ट कर रहा हूँ वो दो सौ, दो सौ दस के आसपास हो सकता है या one ninety two, two hundred के आसपास जो देखने को मिल सकता है, और वो चेज भी हो सकता है। दिन के मैच का यही फ़ायदा रहता है कि दोनों इनिंग में फ़ायदा रहता है। बाकी अगर ओवरऑल हम विकेट्स देखते हैं तो स्पिन के विकेट, पेस के विकेट दोनों के इक्वल है, और ये बहुत बड़ी एक बात हो जाती है कि भाई अगर स्पिनर विकेट ना पेसर्स के बराबर निकाल रहे हैं तो, जिसमें कि आपको एक चीज़ और देखने को मिलती है, अभी तक सेकंड इनिंग स्पिन के विकेट पंद्रह है, मतलब शाम वाले मैचेस में भी अच्छे खासे विकेट गिरे, तो दिन वाले में तो आप सोच ही लो बढ़िया तरीके से विकेट जो गिरने वाले स्पिन के, तो स्पिनर अपने लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे। एज अ सीवीसी बिल्कुल आप उनको यूज़ कर सकते हो आज के लिए। बाकी पेसर्स अपने भाई बराबर रहे। अब आते हैं नेक्स्ट निकल कर गिव अवे के ऊपर, ठीक है। शमी भैया आपके लिए पचास हज़ार रुपये का गिव अवे लाए, मस्त एकदम फ्री का। जो लोग ये बोलते हैं ना कि इन्वेस्ट करने के लिए पैसा वगैरह नहीं है या ख़त्म हो गया, लॉस हो गया, तो देखो तुम्हारे लिए ये चीज़ बेस्ट रहती है गिव अवे की। बाकी और लोग भी ज्वाइन कर सकते हैं, क्यों ना करें, पचास हज़ार फ्री के जीरो एंट्री फीस के साथ में तो कर लेना। बाकी वो लोग तो ज़रूर करना जो लोग ये बोलते हैं कि पैसा नहीं है खेलने का, वो सब चीज़ है, ठीक है। तो भाई क्योंकि यहाँ पर आपका कुछ भी जाने वाला तो है नहीं, जीरो एंट्री फीस के साथ में कुछ भी नहीं जाएगा, ठीक है। बट आने के लिए पूरे पचास हज़ार रुपये आपसे आपके लिए रहते हैं, तो बस नहीं करना है। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, Vision 11 डाउनलोड कर लो, Refer Code में TEAMS4WIN डालना, ताकि एक तो गिव अवे मिलता रहे, कोई भी दिक्कत आए तो तुम्हारे को मैसेज कर सकते हो, एंड साथ ही साथ आगे भी एक एक्सक्लूसिव गिव अवेज भी, ठीक है, जो सिर्फ TEAMS4WIN मेंबर्स के लिए रहेंगे, वो भी आपके लिए है, तो बस बिल्कुल नहीं करनी, जल्दी से जाके, ठीक है। और इसके साथ ही साथ आपको मैं बता देता हूँ कि भाई यहाँ पर ना आपके लिए पैंतीस लाख रुपए की ग्रैंड लीग भी चल रही है। अब देखो एक तो ग्रैंड लीग होती है भाई दो दो करोड़ लोगों के साथ में खेलो, अब वहाँ पर जीतने के चांसेस आप देख लो आपके कितने रह गए। यहाँ पर वही ग्रैंड लीग आपको मिल जाती है भाई डेढ़ दो लाख मेंबर्स की, ठीक है, जिसमें कि आपके जीतने के चांसेस, आप सोचो कि दो करोड़ लोगों में आपके जीतने के चांसेस ज़्यादा है या फिर दो लाख मेंबर में आपके जीतने के चांसेस ज़्यादा है, तो भाई ऑब्वियसली दो लाख मेंबर में जीतने के चांस ज़्यादा रहेंगे, तो इसलिए यहाँ पर खेलना आपके लिए मैं बोलूँगा फ़ायदेमंद ऑलरेडी हो जाता है। स्मॉल लीग खेलोगे तो भाई और क्या होता है, स्मॉल लीग खेलोगे तो आपके लिए कमीशन बहुत ज़्यादा कम है इस मैच, इस वाले ना इसमें ऐप में, तो आपके लिए कमीशन बहुत कम रहता है। साथ ही साथ एक करोड़ रुपए का लीडर बोर्ड भी चल रहा है यहाँ पर आईपीएल में, तो वो भी मिस नहीं करना चाहिए। बाकी अभी आ जाते हैं तो डाउनलोड कर लेना, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, ठीक है। और TEAMS4WIN Refer Code जरूर यूज़ करना, बहुत सारे फायदे आपको मिलने वाले हैं। बाद की बात करते हैं Kolkata की तरफ से प्लेइंग इलेवन क्या रहेगी। जगदीशन रॉय ओपन कर सकते हैं, लिटन दास अब बाहर जा चुका है तो वो तो रहेगा नहीं, ठीक है, लिटन दास गया इमरजेंसी रीजन से अपने घर, तो जगदीशन रॉय ओपन करेंगे, वेंकटेश्वर, नीतीश राणा और उसके बाद में रिंकू सिंह रहेंगे, रसल है, सुनील नारायण, डेविड वीजे, और डेविड वीजे मैं बोलूँगा अभी तक अच्छा करता आ रहा है। बाकी उमेश यादव, वरुण अरोड़ा है, और सॉरी वैभव अरोड़ा है और वरुण चक्रवर्ती है। तो ये कुछ Kolkata की तरफ से पूरी एक आपको प्लेइंग इलेवन यहाँ से देखने को मिल जाते हैं। रिसेंट फॉर्म में बोलूँगा आप देख लेना। रिसेंट फॉर्म अगर एक दो हाईलाइट आपको मैं करके दिखाऊं तो यहाँ से जो उमेश यादव है उनकी बॉलिंग अभी तक लगातार खराब रही है। पिछले मैच में पहला ओवर खराब डाल दिया था, उसके बाद में इनको बॉलिंग दी नहीं गई। बाकी वैभव अरोड़ा दो ही ओवर कराए गए थे और वरुण चक्रवर्ती वापस से वो तीन विकेट इन्होंने निकाल लिए थे, ठीक है। रसल का भी मैं बोलूँगा अभी तक ज़्यादा कोई अच्छा चल नहीं रहा है, बट एक चीज़ जो इंपॉर्टेंट वो है क्या कि भाई रसल देखो अगर बॉलिंग कराएगा तो विकेट निकालेगा। Eden Gardens का ग्राउंड है, यहाँ पर तो मैं बोलूँगा और ज़्यादा इंपॉर्टेंट बनता है। अभी बैटिंग से इतना कुछ नहीं कर रहे, बट अभी बॉलिंग पूरी कराने लग गया रसल वापस से, तो भाई एज अ ऑलराउंडर आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट बन जाता है। बाकी यहाँ से ओवरऑल अगर इंपॉर्टेंट पिक्स की हम बात करते हैं, रॉय अभी तक अभी बढ़िया फॉर्म में चल रहा है, मैंने कभी ज़्यादातर देखा नहीं है रॉय को कि लगातार तीन इनिंग बहुत बढ़िया खेल जाए, बट अभी के लिए बंदा अच्छी फॉर्म में है तो बिल्कुल ले सकते हो, थोड़ा संभल कर भी खेल रहे हैं क्योंकि शुरुआती ओवर्स में ना। बाकी जगदीशन का रिकॉर्ड इस ग्राउंड पर ठीक है, उसके बाद में वेंकटेश्वर यहाँ से इंपॉर्टेंट बनता है, नीतीश राणा यहाँ से आपके लिए इंपॉर्टेंट बनता है, रिंकू सिंह तो ऑब्वियसली ठीक है। आ, ये जो आप 46 देख रहे हो ये भाई अगेंस्ट जीटी ही आए थे, और उसके बाद जो रिंकू सिंह की कहानी शुरू हुई है हर मैच में छक्के मारने की, आप देख सकते हो 53, 18, 58, 48 नोट आउट, बहुत बढ़िया खेल रहे हैं। बाकी रसल मैं बोलूँगा एज एन ऑलराउंडर लेकर चल रहे हैं। सुनील नारायण का भी रिकॉर्ड जो है इस ग्राउंड पर अच्छा है, बट अभी के लिए जो उनकी भी रिसेंट फॉर्म है ना वो बहुत ज़्यादा खराब है। पिछले पाँच मैच से सुनील नारायण लगातार विकेट जा, जा रहे हैं। अगर बात की जाए तीन तीन छः और भाई सात, तो पिछले सात मैच से लगातार उमेश यादव फ्लॉप जा रहा है। तो ये जो दो इनके मेन बॉलर्स थे दोनों ही अभी तक विकेट लेस गए, कुछ ज़्यादा खासे कर नहीं पाए। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पिक्स है। बॉलर सेक्शन से इकलौता एक इंपॉर्टेंट पिक आता है वरुण चक्रवर्ती निकलकर, जो पूरे ओवर भी कराएगा, साथ साथ विकेट भी निकाल सकता है, ठीक है। शुरुआत में बॉलिंग कौन करेगा? शुरुआत में आपको उमेश यादव, वैभव अरोड़ा डालते हुए दिख जाएंगे। डेथ में कौन करेगा? डेथ में आपको वैभव अरोड़ा दिखेगा, साथ ही साथ ये स्पिनर से भी करा सकते हैं, ठीक है। और एक बॉलर का नाम यहाँ पर भूलना मत जो मैं नहीं लिखा, जो as an impact player team में मोस्टली आता है, सुयाश शर्मा। अभी के लिए भाई काफ़ी अच्छा कर रहा है वो भी। एंड बात की जाए अगर इनके बेंच प्लेयर्स की, जिसमें मैं आपको बता देता हूँ, चलो सुयाश शर्मा के बारे में भी यहाँ पर भाई क्या है, तो सुयाश शर्मा की हम बात करते हैं। देखो विकेट वगैरह सुयाश शर्मा की तरफ से काफ़ी अच्छे देखने को मिले। तीन विकेट जो उसने आरसीबी के अगेंस्ट में निकालने शुरुआत की थी, उसके बाद में एक जीरो दो एक दो हर मैच में विकेट निकाल रहा है। मनदीप सिंह है, अनुकूल सुधाकर रॉय एक ही मैच में खेला था, दो विकेट थे। बाकी लिटन दास अभी के लिए जा चुका है, फर्ग्यूसन है, शार्दुल ठाकुर, गुरबाज, सऊदी, हर्षित राणा और उसके बाद में खेजरोलिया। तो ये कुछ हो जाते हैं Kolkata की तरफ से जो इनके बेंच प्लेयर्स हैं। स्क्रीनशॉट में बोलूँगा ले लेना, क्योंकि अगर कोई खेलता है तो ताकि आपको दिक्कत ना होगी भाई, आपको उस प्लेयर के रिकॉर्ड के बारे में नहीं पता है। वहीं अगर बात करते हैं नेक्स्ट निकलकर यहाँ से गुजरात टाइटंस की टीम के ऊपर कि इनकी भाई क्या कुछ प्लेइंग इलेवन रह सकती है, तो मेरे को नहीं लगता कि ये कुछ चेंज करना चाहिए, क्योंकि गुजरात बहुत कम चेंज करती है वैसे प्लेइंग इलेवन में। तो साहा शुभमन गिल आपको ओपन करते हुए दिखेंगे, शुभमन गिल वापस से देखो 56 मार गया, ये अभी के लिए बेस्ट फॉर्म में चल रहा है इस आईपीएल में। मतलब देखोगे ना आप 63, 14, 39, 67, 45, उसके बाद में एक जीरो है फिर 56, अच्छा स्कोर ही देखने को मिला है अब तक ना गिल की तरफ से। बाकी हार्दिक पांड्या भी वही अभी के लिए ठीक ठाक से चल रहे हैं, एज एन ऑलराउंडर मैं बोलूँगा पॉइंट्स काफ़ी सही दे रहा है पांड्या। बाकी विजय शंकर मेरे को उतना सही नहीं लगता। ये जो आप 63 देख रहे हो ये आए थे आ, Kolkata के अगेंस्ट में, ठीक है। उसके बाद में इसने सिर्फ दो ही मैच खेले हैं, दस और उन्नीस, या तो बैटिंग नहीं आई है या फिर खिलाया नहीं गया, दो ही काम हुए। तो विजय शंकर के ऊपर उतना ज़्यादा भरोसा नहीं दिखा सकते हैं। बाकी डेविड मिलर इंपॉर्टेंट जरूर बन सकते हैं, अभी के लिए दो तीन अच्छी इनिंग डेविड मिलर की तरफ से देखने को मिली है। अभिनव मनोहर भी लास्ट मैच में 42 बना गए थे। अब आपको पता है अभिनव मनोहर वो प्लेयर है जो भाई पंद्रह में से आपको तीन चार मैच में अच्छा खासा रन बनाता हुआ दिखेगा। बाकी तेवतिया भैया जिस काम के लिए जाने जाते हैं वो किया, पांच बॉल में बनाए बीस रन तीन छक्के की मदद से। अब ये हर मैच में तो करेगा नहीं तेवतिया, तो स्मॉल लीग के लिए तो नहीं बनता है। बाकी राशिद खान इंपॉर्टेंट बनता है स्मॉल लीग के लिए। सेकंड वन यहाँ से नूर अहमद अगर रखना चाहो तो रख सकते हो। स्पिनर मैं बोलूँगा इस मैच में भर सकते हो, कोई ज़्यादा दिक्कत नहीं है अपनी टीम में भाई कि स्पिनर स्पिनर हो गए तो ज़्यादा देख के चौंकना मत, ठीक कॉम्बिनेशन ही कर रहे हो। बाकी उसके बाद में यहाँ से मोहम्मद शमी इंपॉर्टेंट बनते हैं, मोहित शर्मा के ऊपर गलत मार्क लग गया, मोहम्मद शमी यहाँ से इंपॉर्टेंट बनता है। हालांकि दो मैच विकेट लेस है, बट अगर आपने पिछले मैच में इनकी बॉलिंग नोटिस की थी तो एकदम कड़क रही थी भाई बॉलिंग, रन मतलब दिए ही नहीं थे मोहम्मद शमी ने, विकेट मिलने चाहिए थे बट कभी कभी अनलकी रहते बॉलर्स तो नहीं मिलती है। तो ये गुजरात टाइटंस की तरफ से पूरी एक प्लेइंग इलेवन। इंपॉर्टेंट पिक्स में कौन कौन सा है, यहाँ से गिल बनता है इंपॉर्टेंट, साहा बनता है, साहा जगदीशन में से किसी एक को ले सकते हो। साहा का तो रिकॉर्ड मैं बोलूँगा थोड़ा फिफ्टी फिफ्टी है, जगदीशन का काफ़ी अच्छा है। हार्दिक पांड्या यहाँ से लेना बनता है, डेविड मिलर अगर टीम में जगह बन पाए तो। उसके अलावा यहाँ से राशिद खान इंपॉर्टेंट है, मोहम्मद शमी इंपॉर्टेंट है, नूर अहमद मैं बोलूँगा टीम में मैनेज करने के ऊपर बनता है, नूर अहमद को अगर हम रख पाते हैं तो। वही बात करते हैं अपने जो आज के लिए गुजरात टाइटंस की तरफ से इंपॉर्टेंट पिक्स बनते हैं, तो उसमें यहाँ से मैथ्यू सॉरी इंपॉर्टेंट पिक्स नहीं, बेंच प्लेयर कौन कौन से हो जाते हैं। मैथ्यू वेड है, सुदर्शन है, जोसेफ है, मवी है, उसके बाद में जोशुआ लिटिल है, ये एज एन इंपैक्ट प्लेयर आपको टीम में आते हुए दिख जाएगा। बाकी साई किशोर है, यश दयाल, उर्विल पटेल, ओडियन स्मिथ, जयंत यादव। अगर देखो ऐसा हुआ कि भाई पिच पर बहुत ज़्यादा स्पिन हुई और इन्होंने किसी स्पिनर को यहाँ से इंपैक्ट में इंपैक्ट प्लेयर में रखा है और भाई अगर क्या है कि गुजरात सेकंड बॉलिंग करने वाली है तो उस केस में हो सकता है कि ये लिटिल को ना खिलाए, ठीक है, ये किसी स्पिनर को एज एन इंपैक्ट प्लेयर बुला ले, तो ये चीज़ हो सकता है। गुजरात की तरफ से मैं बोलूँगा प्रॉपर एक कंफर्म नहीं है कि कौन आएगा, ठीक है। जहाँ तक बात है भाई वहाँ से, तो Kolkata की तरफ से एक तरीके से कंफर्म है कि सुयाश शर्मा आएगा, या फिर अगर क्या हुआ कि अगर टीम पहले बॉलिंग कर रही है तो उस केस में सुयाश शर्मा खेलेगा और किसी बैटर को फिर ये इंपैक्ट में बुलाएंगे जिसमें वेंकटेश अय्यर हो सकता है, गिल हो सकता है। बट यहाँ से कंफर्म नहीं है, यहाँ से लिटिल भी हो सकता है, या फिर अगर देखा कि भाई हार्दिक पांड्या ने पहले बैटिंग की है इन्होंने, देखा बाद में कि भाई स्पिन वगैरह काफ़ी अच्छी हो रही है तो ये किसी स्पिनर को भी इंक्लूड कर सकते हैं। उसके बाद में यहाँ से प्रदीप सांगवान है, नालकंडे और यहाँ से के एस भरत देखने को मिल जाता है। तो ये कुछ जीटी की तरफ से बेंच है जिसका स्क्रीनशॉट मैं बोलूँगा आप आराम से ले लो, ताकि भाई यहाँ से क्या है कि कुछ ज़्यादा प्लेयर्स है तो अगर कोई भी खेलता है तो आपको पता रहे किसकी क्या रिसेंट फॉर्म है। वहीं बात करते हैं नेक्स्ट निकल कर आज के लिए अपने टीम वेन्यू Stats के ऊपर, जिसमें कि जो Kolkata की टीम है 77 मैचेस खेल चुके हैं, 46 जीते हैं, रिकॉर्ड काफ़ी सही है। ये एक ही मैच खेले जो आपको याद होगा पिछले साल के आईपीएल में अगेंस्ट राजस्थान ये खेले थे, जिसमें उन्होंने एक मैच खेला था, एक जीत गए थे और वो मैच काफ़ी ज़्यादा एक हाई स्कोरिंग जो है देखने को मिला था। रन्स की बात करें यहाँ पर किस किस ने बनाए पिछले तीन मैचेस में, तो पिछले तीन मैच में आपको एक तो वरुण चक्रवर्ती के विकेट हर मैच में देखने को मिल जाते हैं, ठीक है, यहाँ चार निकाले, यहाँ एक निकाला, यहाँ पर भी एक विकेट निकाला, तो बाकी खेजरोलिया ठीक है, सुयाश शर्मा आपको देखने को मिल जाता है, यहाँ पर एक विकेट है, यहाँ पर सुयाश शर्मा तीन विकेट के साथ में देखने को मिला था। बाकी शार्दुल ठाकुर एक ही मैच का चला हुआ है। और बाकी रन्स की बात की जाए नीतीश राणा, रिंकू सिंह, जैसन रॉय, यहाँ पर जगदीशन, नीतीश राणा, रिंकू सिंह, और यहाँ पर क्या है कि गुरबाज, रिंकू सिंह और शार्दुल ठाकुर, तो इसको तो हटा देते हैं। बाकी रिंकू सिंह और गुरबाज आपको देखने को मिला, मतलब एक ओपनर तो रहता ही रहता है। यहाँ भी एक ओपनर था, यहाँ भी एक ओपनर है, यहाँ भी एक ओपनर था, तो भाई ओपनर जो है अच्छा करता है, एटलीस्ट एक ओपनर तो यहाँ से इस बार उम्मीद आप जैसन रॉय से लगा सकते हो वापस से। बाकी अगर बात की जाए गुजरात की तो 2022 में इन्होंने एक मैच खेला था जिसमें राजस्थान जो उन्होंने 188 बना दिए थे, गुजरात ने बनाए थे 191। गिल के 35, वेड के 35 थे, पांड्या के 40 थे, मिलर ने यहाँ से 68 बनाए थे उस मैच में। एक एक विकेट था शमी का, यश दयाल का, साई किशोर का और यहाँ से हार्दिक पांड्या का। देन आते हैं भाई नेक्स्ट निकलकर आज के लिए जो हमारे वेन्यू लीडर्स रहते हैं बैटिंग सेक्शन से रसल भैया 27 मैच में बना चुके हैं 703 रन। वहीं गिल की बात की जाए 16 मैच में 545 रन है, नीतीश राणा 16 मैच में 526 रन, एवरेज में बोलूँगा दोनों का ही काफ़ी सही है। उसके बाद में रिद्धिमान साहा 24 मैच में मात्र 479 रन है और यहाँ से 26 का उनका एवरेज है। और ये तो जब बात है भाई जब 24 में से बंदा छः बार नॉट आउट रहे, ठीक है, तब जाके ये ऐसा एवरेज है। वहीं पर सुनील नारायण 25 मैच पे तीन सौ उनतालीस, इनको हटा देते हैं। जगदीशन का रिकॉर्ड देखते हो तो 5 मैच में 273 और 91 का जो है इनका आपको एवरेज जो है देखने को यहाँ से मिल जाता है। और जगदीशन ने ऐसा नहीं कि परफॉर्मेंस नहीं दिया, यहाँ खेलते हुए जगदीशन की तरफ से परफॉर्मेंस जो है आपको देखने को मिला है। वहीं बात करते हैं अपने वेन्यू लीडर जो बॉलिंग सेक्शन से रहते हैं, तो उस केस में सुनील नारायण ने 46 मैच में 58 विकेट्स के साथ में, अब विकेट हाईएस्ट विकेट टेकर तो जरूर है, बट अभी के लिए फॉर्म जो उतनी ज़्यादा बेहतर नहीं रही है। बाकी अंदर असल इकतीस मैच में इकतीस विकेट है, उमेश यादव का भी 26 मैच में 20 विकेट ही है। यहाँ पर हार्दिक पांड्या के सात मैच में 8 विकेट है और वरुण चक्रवर्ती 3 मैच में 6 विकेट के साथ में देखने को मिल जाता है। देन आते हैं नेक्स्ट निकल कर आज के लिए जो हमारे हेड टू हेड सेक्शन रहता है। दो मैच हुए हैं भाई दोनों टीम्स के बीच में, एक Kolkata एक जो जीत लिया जीटी ने। पिछले साल जीटी जीती थी, इस बार यहाँ से Kolkata ने बाजी मार ली। और मैं बोलूँगा ये वाला मैच जीटी का आपको याद होगा जो हुआ था पिछले साल 23 अप्रैल 2022 को, जिसमें जीटी ने 156 बनाए थे, Kolkata को रोक दिया था 148 पर। वो मैच रसल के लिए भी काफ़ी अच्छा था। आ, बाकी रन्स की बात की जाए यहाँ से जीटी से तो 67 बनाए हार्दिक पांड्या ने, 27 बनाए मिलर ने, 25 बनाए थे साहा ने। और अगर विकेट्स की बात करें तो यहाँ से केकेआर की तरफ से जो विकेट्स थे वो 4 विकेट निकाल दिए थे भाई एक ही ओवर में आंद्रे रसल ने उस मैच में। बाकी 3 विकेट सऊदी के थे, एक उमेश यादव का रहा था। और जो हम देखते हैं केकेआर की तरफ से बैट्समैन रसल 48 आए थे, रिंकू सिंह के 35, वेंकटेश अय्यर 17 और यहाँ से विकेट किसने निकाले थे, शमी, राशिद खान और यश दयाल के जो है दो-दो विकेट उस मैच में रहे थे। तो ये है कहानी कुछ जो पिछले साल मैच हुआ था। इस साल वाले मैच की तो मेरे को याद दिलाने की जरूरत ही नहीं है। हर भाई हर क्रिकेट फैन के ना दिमाग पे वो मैच एकदम बैठ गया कि भाई किसने क्या किया था। फिर भी बता देता हूँ एक बार, 9 अप्रैल को मैच हुआ था, जीटी ने 204 बनाए, केकेआर ने लास्ट बॉल पे जाके विन किया था, 207 बना दिए थे वो छक्के की बदौलत, जिसमें विजय शंकर के 63 वाली वो उस मैच में ना बहुत ही एक मैं बोलूँगा कि बहुत ज़्यादा चीज़ें हो गई थी। जैसे उस मैच में वेंकट विजय शंकर के, माफ़ कीजिएगा, विजय शंकर के उस मैच में 63 थे, फिफ्टी थ्री यहाँ साई सुदर्शन के थे, थर्टी नाइन बनाए थे गिल ने। नारायण के उस मैच में तीन विकेट, एक सुयाश शर्मा, एक उमेश यादव। वो लास्ट मैच था जब नारायण ने तीन विकेट निकाले थे, उसके बाद से बंदे ने विकेट ही नहीं निकाले। वहीं अगर बात की जाए KKR की तरफ से रन की, वेंकटेश्वर के 83 थे, रिंकू सिंह ने वो 48 बनाए थे इक्कीस गेंदों में। और फिर आते हैं नीतीश राणा जिन्होंने 45 बनाए 29 में। विकेट्स की बात की जाए, तीन राशिद खान के, वो हैट्रिक याद होगी आपको, दो अलजारी जोसेफ के और एक विकेट यहाँ से शमी का आया था। यश दयाल के बारे में बात करने की जरूरत नहीं है, चार मैच में सत्तर, चार ओवर में सत्तर रन थे उनके। देन आते भाई अपने निकल कर आज के लिए जो अपने वेन्यू वगैरह रहते हैं, तो KKR की तरफ से आपको हेड टू हेड देखने को मिलते नहीं है, जो दो हेड टू हेड के मैचेस तो वो मैंने आपको दिखा दिए। सीधा इनके ऊपर आते हैं, वेन्यू क्या है इनका आज के लिए। तो जगदीशन thirty six, twenty seven, sixty one, seventy eight, seventy, seventy eight, seventy one का स्कोर पिछले छः में से पाँच मैच में देखने को मिलता है। एक में फ्लॉप भी हुआ जिसमें इन्होंने एक रन बनाया। नीतीश राणा की बात की जाए सत्ताईस, पचहत्तर, इक्कीस, ग्यारह, इक्कीस, एटी फाइव, ठीक ठाक सा स्कोर रहा है। स्पेशली क्या है कि सेकंड बैटिंग करते वक्त थोड़ा ज़्यादा स्कोर बना दिया है। वहीं पर अगर बात की जाए रिंकू सिंह की, पहले रन नहीं बनाता था रिंकू सिंह इस ग्राउंड पर, बट अभी अगर हम पिछले तीन इनिंग देखते हैं ना रिंकू सिंह की, एक है 46, एक है 58 और एक है यहाँ से 53 के। उसके बाद में सुनील नारायण पिछले दो मैच जरूर विकेट लेस रहे, बट उसके अलावा विकेट इन्होंने निकाले। स्पेशली क्या है, सेकंड बॉलिंग करती है अगर आ, सुनील नारायण सेकंड बॉलिंग अगर करती है KKR, तो उस केस में आप ज़्यादा इनके ऊपर भरोसा दिखा सकते हो। दो विकेट, दो विकेट, दो विकेट और तीनों ही जो है वो सेकंड बॉलिंग करते वक्त है। फर्स्ट बॉलिंग पिछले दोनों मैचेस की है और दोनों बार विकेट लेस है। वहीं रसल की बात करें, रसल पिछला मैच तो फ्लॉप रहा था, उससे पहले तीन रन तीन विकेट थे, उससे पहले जीरो है, फिर अस्सी रन दो विकेट है और फिर यहाँ से चौदह रन एक विकेट आपको देखने को मिल जाता है। मतलब ओवरऑल देखा जाए तो रसल भाई का ठीक ठाक सा रहा है, कहानी पूरी ले सकते हैं। बाकी अगर बात की जाए दो और प्लेयर के, जिसमें एक आता है उमेश यादव का नाम, जो पिछले छह मैचेस में से चार बार विकेट लेस है। वहीं चक्रवर्ती की बात करें, चार मैच खेले हैं, चारों बार उसने विकेट जो है यहाँ से निकाल के दिए हैं। तो ये हो जाते हैं कुछ Kolkata की तरफ से पूरी कहानी। वहीं आते हैं नेक्स्ट निकल कर गुजरात टाइटंस के ऊपर। तो देखो गुजरात टाइटंस की तरफ से क्या हुआ, यहाँ से तो भाई आपको हेड टू हेड भी देखने को मिल जाती है, क्योंकि इनके प्लेयर्स ने तो खेला है ना, गुजरात टाइटंस तो पिछले साल ही आई है, बट इनके प्लेयर्स ने तो अगेंस्ट Kolkata खेला हुआ है। जिसमें रिद्धिमान साहा की अगर मैं बात करूँ, इस वेन्यू पर रिद्धिमान साहा ठीक ठाक सा खेले, मतलब पिछले आपको पाँच पिछले आपको छह मैचेस में से रिद्धिमान साहा की तरफ से तीन बार तो देखने को मिल जाते हैं रन, तीन बार फ्लॉप भी रहे। वहीं अगर हेड टू हेड की तरफ जाते हैं तो यहाँ पर आपको बहुत बड़ी इनिंग तो नहीं है, बट तीस पैंतीस तीस पैंतीस वाले रन इन्होंने बनाए। लास्ट टाइम जब खेले थे तो सत्रह बनाए थे, बाकी उसके अलावा जीरो और सात वाला स्कोर भी रहा है। उसके अलावा बात करें गिल भाई की तरफ से, गिल मैं बोलूँगा अच्छा खेलता है, ठीक है। गिल को एज अ सीवीसी आप वापस एक करके चल सकते हो। गिल अच्छा खेलता है इस ग्राउंड पर, क्योंकि पहले Kolkata की तरफ से खेलता था ना। वहीं अगर हेड टू हेड की बात करें, दो मैच खेले, एक में सात और एक में उनतालीस बनाए, दोनों ओवर फर्स्ट बैटिंग की थी। वहीं मिलर की बात करें, sixty eight, fifty nine, twenty eight, मतलब पिछली तीन इनिंग मिलर की इस ग्राउंड पर बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त है। उससे पहले ज़रूर थोड़े कम रहने, बट हम पिछले तीन की बात करें तो वो भाई बढ़िया तरीके से रहे। वहीं हेड टू हेड की तरफ देखते हैं तो यहाँ भी ओवरऑल जो रन्स वगैरह है वो ठीक से देखने को मिल जाते हैं। Twenty seven, twenty eight, twenty four, fifty nine वाला स्कोर है। बाकी दो बार मैं बोलूँगा फ्लॉप भी है। वहीं अगर बात करते हैं हार्दिक पांड्या के चालीस रन एक wicket, ninety one run one wicket, ninety nineteen run दो विकेट और एक रन दो विकेट। मतलब ओवरऑल हार्दिक पांड्या के लिए ग्राउंड एकदम ज़बरदस्त रहा है। मतलब ऐसा है कि भाई बैटिंग की तो आ, देखो सेकंड बैटिंग की तो इनको रन्स भी मिल गए, साथ ही साथ इन्होंने विकेट भी निकाल लिया अगर चेज करती है टीम उस केस में। और फर्स्ट बैटिंग की है तो वहाँ पर क्या है कि विकेट थोड़े ज़्यादा मिल गए, रन नहीं बना पाए। ओवरऑल अगर हेड टू हेड की बात करते हो तो यहाँ पर इक्कीस उन्नीस पंद्रह है, नाइन्टी वन है, सिक्सटी सेवन है, एटीन है। अब आपको मैं ये बता दूं कि भाई ये जो आप पिछले छः मैचेस देख रहे हो ना, इसमें हार्दिक पांड्या ने बॉलिंग नहीं की है। कहीं आप सोचो कि भाई मैंने विकेट्स लिखे नहीं हुए, हार्दिक पांड्या ने इन पिछले छः मैचेस में अगेंस्ट KKR बॉलिंग नहीं की है, बट उससे पहले इन्होंने बॉलिंग की है। इन छः मैचेस से पहले इन्होंने बॉलिंग की है जब ये मुंबई से खेलते थे, और बहुत ज़्यादा बढ़िया तरीके से विकेट निकाले, बहुत बढ़िया तरीके से, मतलब हर मैच में एक दो एक दो विकेट्स थे। वहीं बात की जाए राशिद खान की, उनके लिए ग्राउंड ठीक रहा है। पिछले छः मैच की बात की जाए तो तीन चार में विकेट है, दो बार विकेट लेस है, दो बार जो विकेट लेस गए हैं वो भी फर्स्ट बॉलिंग करते वक्त। मतलब हर ग्राउंड में ना ऐसा होता है कि भाई फर्स्ट बॉलिंग करते वक्त बंदे विकेट लेते हैं, सेकंड में विकेट लेस चल जाते हैं क्योंकि ड्यू होता है। इस वेन्यू पर पूरा एकदम अपोजिट होता है, यहाँ पर सेकंड बॉलिंग में विकेट निकालते हैं स्पिनर्स और फर्स्ट में नहीं निकालते हैं। हेड टू हेड में देखते हो तो यहाँ भी आपको भाई पिछले छः के छः मैचेस में विकेट जो है देखने को मिलते हैं राशिद खान की तरफ से। वहीं नेक्स्ट निकल कर आता है दो और प्लेयर है, जिसमें एक तो नाम आता है यहाँ से मोहम्मद शमी का, जिन्होंने पिछले तीन मैचेस जो इस ग्राउंड पर खेले हैं तीनों में एक एक विकेट है, और अगेंस्ट Kolkata जो मैचेस खेले हैं वो छः के छः मैचेस में विकेट्स है। वहीं बात करें मोहित शर्मा की, पिछले छः में से चार मैच में इस ग्राउंड पर इन्होंने विकेट्स निकाले हैं। हेड टू हेड की बात की जाए तो भाई थोड़ा सा खराब रहा है मामला, छः में से तीन बार विकेट है और तीन बार विकेट लेस है। तो ये हो जाती है पूरा एकदम आ, क्या है आज के लिए वेन्यू एंड क्या सब चीज़ें। एक बार अब आ जाते हैं अपने प्लेयर बैटल के ऊपर। तो प्लेयर बैटल में जब हम देखते हैं तेवतिया अगेंस्ट वरुण चक्रवर्ती 27 बॉल में दो बार आउट हो चुके हैं, मैथ्यू वेड अगेंस्ट रसल 21 बॉल में दो बार आउट हो चुके हैं, हार्दिक पांड्या को टिम साउदी ने दो बार आउट किया 27 बॉल में, और शुभमन गिल को अगेंस्ट शार्दुल ठाकुर इकतीस बॉल में यहाँ से दो बार आउट हुए। वहीं अगर बात की जाए नेक्स्ट निकलकर Kolkata की तरफ से तो आंद्रे रसल अगेंस्ट राशिद खान बहुत ही ज़्यादा कमज़ोर है। मतलब ऐसा है कि एक दो छक्के कभी कभार रसल मार देता है राशिद खान के against, but mostly time out हुआ है। 37 बॉल में पांच बार जो अपनी विकेट दे चुका है। लास्ट टाइम भी राशिद खान ने आउट किया था रसल को, और उसके अलावा जोसेफ ने 15 बॉल में दो बार आउट किया, ओडियन स्मिथ ने 22 बॉल में दो बार आउट किया रन खाकर। वहीं नीतीश राणा अगेंस्ट हार्दिक पांड्या 21 बॉल में दो बार आउट कर चुका है। जैसन रॉय को भी हार्दिक पांड्या ने 28 बॉल में दो बार आउट किया, बट भाई हार्दिक पांड्या को रन भी पड़े जैसन रॉय की तरफ से 28 बॉल में तकरीबन 46 रन। अब आ जाते हैं अपनी आज के लिए जो Vision 11 की टीम रह सकती है। टीम की जो हम बात करते हैं उसके इसमें हमने रिद्धिमान साहा को पिक किया हुआ है, ठीक है। बात करें यहाँ से नेक्स्ट निकल कर भाई नीतीश राणा है, वेंकटेश अय्यर है, रॉय है, रिंकू सिंह है। अब देखो क्या है कि जो बैटिंग है ना वो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है KKR की, बॉलिंग इतनी ज़्यादा बढ़िया नहीं है, तो बैटिंग है तो हमने बैटर रखे इनकी तरफ से। बाकी यहाँ से शुभमन गिल को रखा है, मिलर वगैरह को मिस किया। मिलर को लेना हो तो मैं बोलूँगा आप यहाँ से नीतीश राणा या रिंकू सिंह की जगह पर ले सकते हो, या फिर अगर सुनील नारायण के ऊपर भी एक बड़ा रिस्क है। अब ये वाला क्या है कि फाइनल टीम मैं बोलूँगा Telegram Channel पर आपको देखने को मिल जाती है, वहाँ से आप देख लेना किसको जो है फाइनल रखा है।
सुनील नारायण की क्योंकि फॉर्म अच्छी नहीं चल रही तो मैं इस वजह से उनको नहीं ले रहा हूँ। बाकी यहाँ से रसल है, पांड्या है, शमी, वरुण चक्रवर्ती और राशिद खान, तीन जो मेन बॉलर्स है अपनी टीम के बॉलर सेक्शन में से उन तीनों को रख लिया। बात आती है बस सुनील नारायण की और डेविड मिलर के रखने की, ठीक है। तो ये दो पिक्स है, अगर इन दोनों में से आपको किसी को भी रखना हो तो आप नीतीश राणा और रिंकू सिंह में से किसी एक को हटा सकते हो। कैप्टन वाइस कैप्टन की बात की है, कैप्टन हमने किया शुभमन गिल को, वाइस कैप्टन में किया यहाँ से राशिद खान के साथ में। स्पेशली अगर भाई सेकंड बॉलिंग कर दी तो सोने पे सुहागा हो जाएगा वाइस कैप्टन करना एकदम बढ़िया तरीके से। सेम कहानी यहाँ से वरुण चक्रवर्ती के साथ में भी है, अगर सेकंड बॉलिंग करता है तो ग्रैंड लीग में आप सीवीसी जरूर कर सकते हो इस प्लेयर को। बाकी अदरवाइज हार्दिक पांड्या भी ज़्यादा बुरा नहीं है सीवीसी के लिए क्योंकि इस ग्राउंड पर अच्छा करता है। तो ये हो जाती है आज के लिए जो टीम एंड सब चीज़ें। और जीएल के लिए यहाँ से रसल हुआ, रिंकू सिंह हुआ, इनको आप सीवीसी ट्राई करना मत भूलना जीएल की टीम्स में। तो ये जाती है आज के लिए टीम एंड सब चीज़ें। बाकी अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक जरूर करना, चैनल को सब्सक्राइब अगर आपने नहीं किया हुआ है तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर लो। आपको पता है कि अभी ना भाई यहाँ से काफ़ी ज़्यादा करीब है हम एक बड़े माइलस्टोन के, तो फटाफट से जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करके रखो एंड जो बेल नोटिफिकेशन है उसको भी प्रेस करना ताकि आप आगे जाकर कोई भी जो मैचेस की वीडियोज़ है बिल्कुल भी आप मिस ना कर पाओ। हाँ, Telegram Channel जरूर ज्वाइन कर लेना, लिंक डिस्क्रिप्शन में सभी जो टीम्स है, अपडेट्स है, गिव अवेज है, सब आपको देखने को मिल जाती है। तो डिस्क्रिप्शन में फर्स्ट कमेंट में आपको दोनों जगह जो लिंक है वो देखने को मिल जाएगा, तो जाके वहाँ से ज्वाइन कर लेना। बाकी ऑल the best इस मैच के लिए, मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही ज़्यादा जल्द।